Hello hello everyone, welcome to SuccessWithRaiAcademy. 15 March 2024 के दैनिक जागरण के राष्ट्रीय संस्करण को आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और पहली जो हेडिंग है वो है देश विरोधी एजेंडे को बढ़ावा इंडी गठबंधन की विचारधारा मोदी। देखिए, जो विपक्ष ने मिलकर इंडी गठबंधन बनाया था उसको लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने यहाँ पर तंज कसा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गुरुवार को विपक्ष के हमलों का करारा जवाब दिया। उन्होंने कहा कि मोदी गरीब और मध्यम वर्गीय परिवार के जीवन को बेहतर करने में जुटा है। वहीं पर इंडी गठबंधन मोदियों मोदी को गालियां देने में घोषणा पत्र जारी करके करने के साथ दिल्ली में एक हो गया है। उसकी विचारधारा कुशासन की, करप्शन की और देशवासी देशवासियों के विरोध में या फिर देश विरोधी एजेंडे को हवा देने की है। मोदी की विचारधारा है जन कल्याण से राष्ट्र कल्याण की, भ्रष्टाचार और तुष्टीकरण को जड़ से मिटाने की और भारत को दुनिया की तीसरी बड़ी आर्थिक ताकत बनाने की है। यह गठबंधन जो है वो कहते हैं कि मोदी का परिवार नहीं है, मोदी के लिए तो देश का हर परिवार अपना परिवार है, इसलिए पूरा देश कह रहा है कि मैं हूं मोदी का परिवार। जवाहरलाल नेहरू स्टेडियम में आयोजित कार्यक्रम में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से प्रधानमंत्री ने मेट्रो के चौथे चरण के अंतर्गत लाजपत नगर, साकेत जी ब्लॉक और इंद्रलोक इंद्रप्रस्थ कॉरिडोर का शिलान्यास किया। उन्होंने कहा कि पांच लोगों को स्वनिधि योजना के चेक देकर दिल्ली के 5000 लाभार्थियों के साथ देश को एक लाख रेहड़ी पटरी वालों को ऋण वितरण करने की शुरुआत की है। उन्होंने लाभार्थियों को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि गरीबों के साथ ही मध्यम वर्ग के हित में किए गए कार्य को गिनाया और मोदी ने कहा कि रेहड़ी पटरी वालों की दुकान छोटी होती है लेकिन सपने छोटे नहीं होते हैं। इनके सपने भी बड़े होते हैं परंतु उसे पूरा करने के लिए पैसे नहीं होते हैं। पहले कारोबार बढ़ाने के लिए धन की आवश्यकता होने पर अधिक ब्याज पर ऋण लेना पड़ता था और लौटाने में कुछ घंटों का विलंब होने पर अपमान के साथ अधिक पैसे लौटाने पड़ते थे। बैंक खाता न होने और कारोबार के रिकॉर्ड के अभाव में बैंक ऋण नहीं मिलता था। पूर्व की सरकारों ने इनकी समस्या दूर करने की कोई कोशिश नहीं की। आपका यह सेवक गरीबी से बाहर आया है और इसलिए जिनको किसी ने नहीं पूछा मोदी ने उनकी चिंता की है। दो चरणों में एक साथ चुनाव की सिफारिश। एक देश एक चुनाव को लेकर गठित पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद की अगुवाई वाली उच्च स्तरीय कमेटी ने देश में लोकसभा, विधानसभा, नगरीय निकाय और पंचायत चुनाव को एक साथ कराने की सिफारिश की है। कमेटी ने गठन के एक सौ इक्यानवे दिन के भीतर दी गई अपनी सिफारिश में इसे दो चरणों में पूरा करने का सुझाव दिया है। पहले चरण में लोकसभा और विधानसभा में चुनाव कराने का प्रस्ताव है, जबकि दूसरे चरण में लोकसभा और विधानसभा चुनाव के 100 दिनों के भीतर ही नगरीय निकाय और पंचायत चुनाव कराने का प्रस्ताव दिया गया है। कोविंद ने केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह समेत कमेटी के सभी सदस्यों के साथ जाकर 18,626 पृष्ठों की अपनी विस्तृत रिपोर्ट गुरुवार को राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू को सौंप दी है। कोविंद ने कमेटी कोविंद कमेटी ने इसके साथ ही त्रिशंकु सदन अविश्वास प्रस्ताव या फिर ऐसे किसी स्थिति में नए सदन के गठन के लिए नए सिरे से चुनाव कराने की सिफारिश तो की है, लेकिन ऐसी स्थिति में नई लोकसभा का कार्यकाल बची अवधि के लिए ही होगा। यानी चुनाव के बाद गठित सरकार यदि एक वर्ष के बाद किसी कारण से गिर जाए और दूसरा कोई दल सरकार बनाने की स्थिति में नहीं है तो नए सिरे से चुनाव हो सकते हैं, लेकिन इस दौरान नए सदन का गठन बाकी बचे चार वर्ष के लिए ही होगा। मौजूदा व्यवस्था में बीच में चुनाव की नौबत आने के बाद सदन का कार्यकाल फिर पाँच वर्ष का हो जाता है। इस कारण ही आज़ादी के बाद लोकसभा और विधानसभा के साथ शुरू हुए चुनाव आज अलग अलग वर्षों में हो रहे हैं। एक देश एक चुनाव अठारह हजार छह सौ छब्बीस पृष्ठ की रिपोर्ट में कहा गया है कि दूसरे चरण में लोकसभा और विधानसभा चुनाव के सौ दिनों के भीतर हो निकाय चुनाव। इसके बाद बताया गया है कि भारत निर्वाचन आयोग व राज्य आयोग के परामर्श से एकल मतदाता सूची व मतदाता फोटो पहचान पत्र तैयार हों। सदन समय पूर्व भंग होने पर हो सकेंगे नए सिरे से चुनाव, लेकिन कार्यकाल बाकी बची अवधि के लिए ही होगा। एक साथ चुनाव को चक्र को बहाल करने को सरकार तंत्र विकसित करे। लोकसभा और विधानसभा चुनाव को एक साथ कराने के लिए राष्ट्रपति आम चुनाव के बाद लोकसभा की पहली बैठक की तिथि को नियत तिथि के रूप में अधिसूचित करेंगे। नियत तिथि के बाद और लोकसभा का कार्यकाल समाप्त होने से पहले चुनाव के जरिए गठित सभी विधानसभाओं का कार्यकाल अगले संसदीय चुनाव तक की अवधि का होगा। नेक्स्ट न्यूज है कि कभी वापस नहीं लिया जाएगा सीएए, अमित शाह। नागरिकता संशोधन कानून को भाजपा के लिए वोट बैंक नहीं बल्कि भावनात्मक मुद्दा बताते हुए गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि इस कानून से किसी भी भारतीय मुसलमान की नागरिकता नहीं जाएगी, इसमें ऐसा कोई प्रावधान है ही नहीं। यह तो सिर्फ अफगानिस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश में प्रताड़ित होने के कारण भारत में आए लोगों के लिए सीएए के कभी वापस नहीं लिए जाने का दावा करते हुए शाह ने साफ किया है कि आगामी लोकसभा चुनाव में ना तो विपक्षी गठबंधन इंडी सत्ता में आने वाला है और ना ही सीएए जाने वाला है। उन्होंने इस मुद्दे पर विपक्ष पर वोट बैंक के लिए झूठ की राजनीति करने का आरोप लगाते हुए कहा कि वह इसके भारतीय मुसलमानों के विरुद्ध होने का साक्ष्य तो दें।
पेट्रोल और डीजल की कीमतों में दो रुपए की कटौती की गई है। सरकार ने आम चुनाव से चुनाव के ऐलान के ठीक पहले पेट्रोल और कीमत, पेट्रोल और डीजल की कीमतों में दो रुपये प्रति लीटर की कमी की है। यह कटौती आज यानी शुक्रवार सुबह छः बजे से लागू होगी। इस कटौती के बाद राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र में पेट्रोल की कीमतें चौरानवे रुपये बहत्तर पैसे और डीजल की कीमत सत्तासी रुपये बासठ पैसे हो जाएगी। 22 मई 2022 के बाद पेट्रोल व डीजल की खुदरा कीमतों में पहली बार बदलाव किया गया है। उस समय केंद्र सरकार ने इन दोनों पर लागू उत्पाद शुल्क में दस रुपये प्रति लीटर की कटौती की थी। ज्ञानेश कुमार और सुखबीर संधू होंगे नए चुनाव आयुक्त। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले निर्वाचन आयोग में आयुक्तों के खाली पड़े पदों, दोनों पदों पर वरिष्ठ अधिकारी ज्ञानेश कुमार और सुखविंदर सिंह संधू की नियुक्ति कर दी गई है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई वाली चयन समिति ने गुरुवार को इनकी नियुक्ति को मंजूरी दे दी। हालांकि चयन समिति में शामिल कांग्रेस नेता अधीर रंजन चौधरी ने इनकी नियुक्ति पर अपनी सहमति दर्ज असहमति दर्ज कराई है। आयोग ने दोनों पद हाल ही में अरुण गोयल के इस्तीफा देने और अनूप चंद्र पांडे के 14 फरवरी को सेवानिवृत्त होने के चलते खाली हो गए थे। माना जा रहा है कि दोनों नए चुनाव आयुक्त शुक्रवार को अपनी जिम्मेदारी संभाल लेंगे। नियुक्ति समिति में प्रधानमंत्री मोदी के अतिरिक्त विपक्ष की ओर से बड़ी पार्टी के नेता के तौर पर अधीर रंजन चौधरी और कानून मंत्री अर्जुन राम मेघवाल शामिल थे। मुख्य चुनाव आयुक्त व चुनाव आयुक्त की नियुक्ति से जुड़ा नया कानून बनने के बाद समिति ने यह पहली नियुक्ति की है। केंद्र सरकार मुख्य चुनाव आयुक्त व चुनाव आयुक्त की नियुक्ति को लेकर नए कानून में सुप्रीम कोर्ट के उस आदेश के बाद लेकर आई थी, जिसमें जल्द ही एक पारदर्शी कानून बनाने की बात कही गई थी। भारत की प्रति व्यक्ति आय और जीवन प्रत्याशा में उछाल को यूएन का सलाम। 2021 में एक भारतीय की औसत जीवन प्रत्याशा बासठ दशमलव सात वर्ष थी। ठीक एक साल बाद भारतीयों की औसत आयु पाँच साल बढ़कर सड़सठ दशमलव सात वर्ष हो गई थी। इतना ही नहीं, 2022 में भारतीयों की सकल राष्ट्रीय आमदनी यानी कि प्रति व्यक्ति छः हज़ार नौ सौ इक्यावन डॉलर दर्ज की गई थी। इस लिहाज से एक वर्ष में भारतीयों की औसत आमदनी छह दशमलव तीन प्रतिशत की बढ़ोतरी हुई है। संयुक्त राष्ट्र द्वारा जारी मानव विकास सूचकांक में भारत के इस प्रदर्शन की सराहना की गई है। मानव विकास सूचकांक में भारत के औसत को सर्वश्रेष्ठ कहा गया है। मानव विकास सूचकांक में भारत की रैंकिंग में पिछले साल के मुकाबले एक पायदान का सुधार आया है। 2021 में कुल एक सौ तिरानवे देशों में भारत की स्थिति 135 थी, जो वर्ष 2022 में 134 हो गई। एचडीआई रिपोर्ट में स्कूली शिक्षा के अपेक्षित वर्षों में वृद्धि की बात भी कही गई है। संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की प्रतिनिधि कैटलिन विसेन ने कहा है कि पिछले कुछ वर्षों में भारत ने मानव विकास के क्षेत्र में उल्लेखनीय प्रगति की है।
सीएम ने समन पर व्यक्तिगत पेशी से मांगी छूट, ईडी ने किया पुरजोर विरोध। आबकारी घोटाले से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ईडी की शिकायत पर मजिस्ट्रेट अदालत द्वारा जारी दो समन को गुरुवार को मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने सत्र न्यायालय में चुनौती दी। विशेष न्यायाधीश राकेश सयाल के समक्ष अरविंद केजरीवाल व ईडी की तरफ से पेश हुए अधिवक्ताओं के बीच तीखी बहस हुई। पहले सम्मन पर दोनों पक्षों की विस्तार से दलीलें सुनने के बाद अदालत ने दूसरे समन पर बहस सुनने के लिए नई सुन, के लिए सुनवाई शुक्रवार तक के लिए स्थगित कर दी है। अरविंद केजरीवाल की तरफ से वरिष्ठ अधिवक्ता रमेश गुप्ता और ईडी की तरफ से additional solicitor general S V Raju ने दलीलें रखी थी। नेक्स्ट न्यूज़ है एडिटोरियल पेज से। एडिटोरियल पेज पर पहला आर्टिकल है कि और अधिक सक्षम होती अर्थव्यवस्था। जिस रफ्तार से भारत की वृद्धि, जिस रफ्तार से भारत वृद्धि कर रहा है उसे देखते हुए 2030 के आसपास तक देश 7 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बन सकता है। इसी पर यह आर्टिकल लिखा गया है क्रिसिल के मुख्य अर्थशास्त्री धर्मकीर्ति जोशी द्वारा। देखिए, अस्थिरता से जूझ रही वैश्विक अर्थव्यवस्था में भारत इस समय उम्मीद की किरण बना हुआ है। भारत ही इकलौती ऐसी बड़ी अर्थव्यवस्था है जो लंबे समय तक औसतन 6.8% वार्षिक वृद्धि दर्ज करने में सक्षम है। चालू वित्त वर्ष में भी अर्थव्यवस्था 7.6% की वृद्धि दर्ज कर सकती है। हालांकि अगले वित्त वर्ष में वृद्धि की रफ्तार कुछ थम सकती है, लेकिन फिर भी वह विश्व में सबसे अधिक और मौजूदा परिस्थितियों में अपेक्षाकृत बेहतर रहेगी। भारतीय अर्थव्यवस्था के आधारभूत स्तंभ इतने मजबूत हैं कि कुछ ही वर्षों में उसका आकार दोगुना हो सकता है। सार्वजनिक विमर्श में भारत को 5 ट्रिलियन डॉलर की आर्थिकी बनाने की चर्चा है, लेकिन जिस रफ्तार से भारत वृद्धि कर रहा है उसे देखते हुए 2030 के आसपास तक देश 7 ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बन सकता है। अभी अर्थव्यवस्था का आकार करीब 3.6 ट्रिलियन डॉलर है। इस लिहाज से देखें तो करीब 7 वर्षों के दौरान आर्थिकी का आकार बढ़कर दोगुना हो जाएगा। यदि आने वाले वर्षों में आर्थिक वृद्धि की दर कुछ कमजोर पड़े तो उसको लेकर चिंतित होने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जब अर्थव्यवस्था का आकार बड़ा होता है तो वृद्धि की पूर्ववर्ती तेज दर बरकरार रखना उतना आसान नहीं होता है। विकसित देशों की अर्थव्यवस्था में यह रुझान स्पष्ट दिखता है और अगले 7 वर्षों में आर्थिकी का आकार बढ़ेगा तो उसका असर स्वाभाविक रूप से प्रति व्यक्ति आय पर भी पड़ेगा। उम्मीद है कि 2030 के आसपास भारत 4 से साढ़े चार हजार डॉलर प्रति व्यक्ति आय के साथ उच्च मध्यम आमदनी वाले देशों की श्रेणी में जगह बनाने में सफल हो सकता है।
भारत की सफलता गाथा में मुख्य रूप से तीन बिंदुओं की अहम भूमिका होगी। ये तीन बिंदु हैं पूंजी, श्रम और सक्षमता। लेकिन इनकी गिनती तो अलग-अलग होती है, लेकिन असल में ये एक दूसरे पर निर्भर होकर एक दूसरे से अन्योन्याश्रित होते हैं। पूंजी के स्तर पर देखें तो सरकार ने संकट के समय अर्थव्यवस्था को सहारा देने के लिए अपने खजाने का मुंह खोला तो स्थितियां सुधरते ही राजकोषीय अनुशासन का भी रुख किया। कोविड महामारी के दौरान सरकार ने लोगों को मदद पहुंचाई और आर्थिकी में मांग का स्तर उतना कमजोर नहीं हुआ। विधायी मोर्चे पर जीएसटी जैसे कर सुधार ने आर्थिक सुगमता और सक्षमता को बढ़ावा दिया है। जीएसटी से जहां कई प्रकार के अवरोध दूर हुए हैं और चुनौ चुंगियां समाप्त हुई हैं, वहीं बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर से आवाजाही सुगम हुई है। श्रम एक ऐसा मुद्दा है जिस पर भारतीय नीति नियंताओं को गहन मंथन करने की आवश्यकता है। भारत एक श्रम बहुल अर्थव्यवस्था है, लेकिन इस श्रम को भारत की पूंजी बनाने के लिए व्यापक स्तर पर प्रयास किए जाने शेष हैं। देश में करीब सत्तानवे करोड़ लोग कामकाजी आबादी का हिस्सा हैं, लेकिन इनमें एक बड़ी संख्या ऐसे लोगों की है जिनके पास किसी रोजगार के लिए आवश्यक कौशल का अभाव है। निसंदेह सरकार और निजी क्षेत्र इस दिशा में प्रयास तो कर रहे हैं, लेकिन परिणाम अभी भी अपेक्षा के अनुरूप नहीं है। इतनी बड़ी कामकाजी आबादी का लाभ उठाने के लिए उनकी शिक्षा एवं कौशल विकास के स्तर पर समुचित प्रयास करने होंगे। स्मरण रहे कि कोई भी अर्थव्यवस्था पूंजी और श्रम के बेहतर संयोजन के साथ ही आवश्यक सक्षमता के स्तर को प्राप्त कर सकती है। चूंकि दूरगामी एवं व्यापक श्रम सुधार अभी आकार लेते नहीं दिख रहे हैं। रेवड़ी संस्कृति को रोकने का समय। मुफ्त की सुविधाओं का लाभ उठाने वाले तमाम लोग अपनी आय बढ़ाने के जतन करना ही छोड़ देते हैं। इसी पर यह आर्टिकल लिखा गया है वरिष्ठ स्तंभकार आर के सिन्हा द्वारा। आगामी लोकसभा चुनाव में घोषणा शीघ्र, जो घोषणा है वो शीघ्र होने वाली है। इस सिलसिले में विभिन्न राजनीतिक दल अपनी चुनावी रणनीति और उम्मीदवारों के नामों को अंतिम रूप देने में लगे हैं। इसी के साथ उन्होंने लोक लुभावन घोषणाएं करना भी शुरू कर दिया है। यह मानकर चलिए कि आने वाले दिनों में जो राजनीतिक दल जनता को लुभाने के लिए बहुत कुछ मुफ्त में देने का वादा करेंगे। राहुल गांधी ने नारी न्याय गारंटी के नाम पर ऐसी घोषणा कर भी दी है। उन्होंने हर गरीब महिला को सालाना एक लाख रुपए देने का वादा किया है। उन्होंने इस तरह की घोषणा पिछले लोकसभा चुनाव के समय भी की थी, लेकिन उसने जनता प्रभावित नहीं हुई थी। लोकसभा और विधानसभा चुनाव में मुफ्त की घोषणाएं करना कोई नया चलन नहीं है। इस चलन पर बहस होती रहती है और इसके विरोध में कई स्वर भी सुनाई देते हैं, पर होता कुछ नहीं है।
रेवड़ी संस्कृति अर्थव्यवस्था को कमजोर करने के साथ ही आने वाली पीढ़ियों के लिए घातक भी साबित होती है। इसमें मुफ्तखोरी की संस्कृति जन्म लेती है। मुफ्त की सुविधाएं पाने वाले तमाम लोग अपनी आय बढ़ाने के जतन करना छोड़ देते हैं। दिल्ली में उन महिलाओं को भी डीटीसी बसों में मुफ्त यात्रा की सुविधा दी गई है जिन्हें इस तरह की सुविधा की जरूरत ही नहीं है। आधी आबादी को मुफ्त यात्रा की सुविधा देने से दिल्ली में डीटीसी को हर साल पंद्रह करोड़ रुपए का नुकसान होगा। इस राशि का उपयोग दिल्ली के इंफ्रास्ट्रक्चर पर किया जा सकता है। इस समय देश के सामने एक चुनौती टैक्स देने वाले नागरिकों की संख्या कम होना है। देश का एक बहुत छोटा सा हिस्सा टैक्स देता है। हालांकि पिछले दस साल में करदाताओं की संख्या और टैक्स की वसूली बढ़ी है, लेकिन अभी इसे और बढ़ाने की आवश्यकता है। अगर सभी लोग अपने हिस्से का टैक्स दें तो देश का विकास और तेजी से हो सकता है। यह ठीक नहीं है कि राजनीतिक दल मुफ्त की सुविधाएं देने की होड़ तो लगाए हैं, लेकिन राजस्व बढ़ाने के लिए जरूरी उपायों पर ध्यान न दें। राजनीतिक दल जो दलों की इस आदत पर जनता को सतर्क होना होगा, क्योंकि रेवड़ियां बांटने के वादे पूरे करने से कई राज्यों पर कर्ज का तो बोझ बढ़ा है और उसकी जो कीमत भी उसे चुकानी पड़ती है। नेक्स्ट पेज पर आते हैं जो है बिजनेस पेज। नेक्स्ट पेज है बिजनेस पेज और बिजनेस पेज में पहली न्यूज़ है कि वर्ष 2024 के अंत तक ब्याज दरों में कटौती संभव। लगातार दो तिमाहियों के दौरान भारत की आर्थिक विकास दर अप्रत्याशित तौर पर आठ प्रतिशत से ज़्यादा रहने की रहने के बाद अंतर्राष्ट्रीय रेटिंग एजेंसियों की सोच बदल गई है। मूडीज के बाद अब एक और अंतर्राष्ट्रीय रेटिंग एजेंसी फिच ने कहा है कि भारत वर्ष 2024-25 में सात प्रतिशत की विकास दर हासिल कर लेगा। ऐसा करने से कोरोना काल के बाद भारत लगातार तेज आर्थिक विकास दर हासिल करने वाला दुनिया की प्रमुख अर्थव्यवस्थाओं में इकलौता देश होगा। रेटिंग एजेंसी ने यह भी कहा है कि कैलेंडर वर्ष 2024 की अंतिम छमाही में आरबीआई की तरफ से ब्याज दरों में दशमलव पचास प्रतिशत की कटौती भी की जा सकती है। कई दूसरे विशेषज्ञों ने हाल ही में इस बात को लेकर उम्मीद जताई है कि अगले वित्त वर्ष के अंत तक ब्याज दरों में कटौती की संभावना बन रही है। केंद्रीय उद्योग व वाणिज्य मंत्री पीयूष गोयल ने भी हाल में उम्मीद जताई थी कि कुछ महीनों में ब्याज दरों में कटौती होगी, जिससे कर्ज सस्ता होगा। नेक्स्ट है कि पेटीएम की यूपीआई सेवा जारी रहेगी, थर्ड पार्टी लाइसेंस मिला। डिजिटल पेमेंट प्लेटफॉर्म पेटीएम को भारतीय राष्ट्रीय भुगतान निगम की ओर से मल्टी बैंक मॉडल के तहत थर्ड पार्टी ऐप का लाइसेंस मिल गया है। एनपीसीआई ने गुरुवार को बताया कि Axis bank, HDFC bank, SBI और यस बैंक पेटीएम के लिए पेमेंट सिस्टम प्रोवाइडर के तौर पर काम करेंगे। इसके अलावा यस बैंक पेटीएम के मौजूदा और नए यूपीआई मर्चेंट के लिए मर्चेंट अधिग्रहण बैंक के तौर पर काम करेगा। एनपीसीआई ने कहा है कि अब पेटीएम मौजूदा यूजर और मर्चेंट बिना किसी बाधा के यूपीआई लेन देन और ऑटो पे सेवा जारी रख सकेंगे। पेटीएम की पेरेंट कंपनी 197 कम्युनिकेशन लिमिटेड को सभी मौजूदा यूपीआई हैंडल नए पीएसपी बैंक के पास जल्द हस्तांतरित करने के लिए कहा गया है। चुनावी नतीजों तक बाजार में अस्थिरता संभव। पिछले दिन ये शेयर मार्केट की न्यूज़ है, इसको स्किप कर देते हैं। हाँ, इस न्यूज़ को देख लीजिए कि सरकारी हिस्सेदारी को 75 प्रतिशत से कम करेंगी पाँच बैंकें। Bank of Maharashtra, Indian Overseas Bank और यूको बैंक सहित पाँच सार्वजनिक क्षेत्र के जो बैंक है सरकारी हिस्सेदारी को 75 प्रतिशत से कम करेंगे। ये बैंक सेबी के सार्वजनिक शेयरधारिता के मापदंडों पर का पालन करने के लिए ऐसा कर रहे हैं। बारह सार्वजनिक क्षेत्रों के बैंकों में से चार इकतीस मार्च 2023 तक इन मापदंडों का अनुपालन कर रहे थे। फिलहाल दिल्ली स्थित पंजाब एंड सिंध बैंक में सरकार की हिस्सेदारी अंठानवे दशमलव पच्चीस प्रतिशत है। वहीं चेन्नई स्थित इंडियन ओवरसीज बैंक में छियानवे दशमलव अड़तीस, यूको में पिचानवे दशमलव उनतालीस और सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया में तिरानवे दशमलव आठ प्रतिशत है। बैंक ऑफ महाराष्ट्र में सरकारी हिस्सेदारी छियासी दशमलव छियालीस प्रतिशत है। सेबी के नियमों के मुताबिक सभी सूचीबद्ध कंपनियों को 25 प्रतिशत सार्वजनिक शेयरधारिता को सुनिश्चित करना आवश्यक है। सरकारी बैंकों के पास 25 प्रतिशत सार्वजनिक शेयरधारिता आवश्यकता को पूरा करने के लिए अगस्त 2024 तक का समय दिया गया है। अब आते हैं इंटरनेशनल पेज पर। ये दोनों ही न्यूज़ युद्ध वाली हैं, इनको स्किप कर देंगे हम। अमेरिका में टिकटॉक पर प्रतिबंध लगाने के प्रस्ताव से खफा चीन। अमेरिका के निचले सदन में बुधवार को शॉर्ट वीडियो ऐप टिकटॉक पर प्रतिबंध लगाने का प्रस्ताव पारित होने पर चीन ने कड़ा ऐतराज जताया। चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता वांग वेनबिन ने गुरुवार को कहा कि वह निस, यह निष्पक्ष नहीं है। इस बात में कोई सच्चाई नहीं है कि टिकटॉक अमेरिकी सुरक्षा के लिए खतरा है। यह कार्रवाई प्रतिस्पर्धा न कर पाने की खींच है। प्रतिनिधि सभा ने चर्चा के दौरान अमेरिकी सांसदों ने भारत का हवाला देते हुए कहा कि वर्ष 2020 में ही प्रतिबंध लग चुका है भारत में टिकटॉक पर। अब हम भी विचार कर रहे हैं और भारत, यूरोपीय यूनियन व कनाडा आदि ने टिकटॉक पर पहले से ही प्रतिबंध लगाया हुआ है। मुंबई बयालीसवीं बार बना रणजी चैंपियन। रणजी ट्रॉफी की सबसे सफल टीम मुंबई ने आठ वर्षों का सूखा खत्म करते हुए गुरुवार को विदर्भ को एक सौ उनहत्तर रनों से हराकर रिकॉर्ड बयालीसवीं बार रणजी ट्रॉफी का खिताब जीता है। टूर्नामेंट के इतिहास में नब्बे में से अड़तालीसवीं बार मुंबई की टीम फाइनल में पहुँची और वानखेड़े स्टेडियम पर खेले गए फाइनल का नतीजा लगभग उसी समय तय हो गया था जब विदर्भ को 538 रन का असंभव सा लक्ष्य दिया गया था।
तो ये आज का यानी 15 मार्च 2024 का दैनिक जागरण का राष्ट्रीय संस्करण था। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।